सभी दिल्ली वासियों को मेरा नमस्कार पिछले एक साल से जब से कोरोना शुरू हुआ है मैं समय समय पे आपके बीच में आके सभी तत्यों को परिस्थितियों को इमांदारी के साथ आपके सामने रखता रहा हूं आपसे चर्चा करता रहा हूं एक चीज हम लोगों ने हमेशा गांठ बांद के रखे ही आपको कभी गलत अथ्या नहीं दिये आपसे कभी जूट नहीं बोला जो था आपके सामने रख दिया अगर स्थिति अच्छी थी तो भी आपको बताया स्थिति खराब थी तो भी आपको हमने इमानदारी से बताया क्योंकि हम पहले दिन से समझ गए थे कि ये इतनी बड़ी आपदा है कि आपके साथ के बिना जनता के साथ के बिना अकेले इस आपदा से सरकार सामना नहीं कर सकते जनता का सैयोग और जनता की सहभागिता उस पूरे संघर्ष में बेहद जरूरी है और जब तक जनता को सच नहीं बताया जाएगा सारे तथे जनता के सामने नहीं रखे जाएगे तब तक जनता की भागिदारी सुनिश्चत करना असंभल था इसलिए हमने हर चीज आपके सामने रखी हमने टेस्ट नहीं कम होने दिये आज दिल्ली के अंदर सबसे ज़्यादा टेस्ट हो रहे हैं मैं तो यह कहूँगा कि अगर प्रती 10 लाख की पॉपुलेशन पे देखा जाए तो शायद पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा टेस्ट दिल्ली में हो रहा है मैंने देखा कि कई जगों पे उन्होंने टेस्ट कम कर दिये टेस्ट कम कर दिये तो केस कमाने लग गए इस तरह से तथ्यों के साथ कई जगे हेर फेर करने की कोशिश की गई हमने ऐसा नहीं किया हमने टेस्ट कम नहीं किये उल्टे कम करने के वज़े हमने दिल्ली में टेस्ट कई गुने बढ़ा दिये आज लगबग एक लाख टेस्ट दिल्ली में डेली हो रहे है हमने मौत के आंकड़े आपसे नहीं छुपाए जितनी मौते होती थी, हमने सब आपके सामने रखी, इमानदारी से रखी. अगर ज्यादा हो रही थी तो ज्यादा बताई, कम हो रही थी तो कम बताई. कितने beds हैं, कितने ICU beds हैं, क्या परिस्थितियां हैं हर चीज आपके सामने इमानदारी के साथ रखे और इसी वज़े से जब भी हमने कड़े निर्ने लिए हमें आपका पूरा सहयोग मिला दिली की जनता का पूरा सहयोग मिला मैं हमेशा कहता हूँ कि हमारी दिली एक परिवार है दिली के 2 करोड लोग एक परिवार है और जब परिवार में कोई आपदा आती है तो सारे परिवार के लोग मिलके उसका सामना करते हैं अब भी हम सभी मिलके इसका सामना करेंगे पहले भी जीत हुई थी अब भी जीत होगी आज दिल्ली में क्या परिस्थिती है पिछले 24 घंटे में दिल्ली में लगबग 23,000 केस आये हैं उसके पिछले 24 घंटे में लगबग 25,000 केस आये थे तो पिछले तीन चार रोज दिन से रोज हम देख रहे हैं लगबग 25,000 के करीब केस आ रहे हैं पॉजिटिविटी बहुत ज़ादा बढ़ गई है संक्रमंदर बहुत ज़ादा बढ़ गई है दिली के अंदर अस्पतालों में उपलब्ध बेड्स की भारी कमी हो रही है डेली 25,000 अगर पेशेंट्स आएंगे तो कोई भी विवस्था चरमरा सकती है दिली के अंदर बेड्स की भारी कमी हो रही है ICU बेड्स दिली में लगबग खतम हो गया है आज सुबह मैं एप पे देख रहा था सौ से भी कम ICU बेड्स दिली में बचे है ऑक्सीजन की भारी कमी हो रही है कल हमने सेंट्रल गवर्मेंट को भी लिखाया उनसे बाचीच चल रही है परसो रात को एक हादसा होते होते बचा एक प्राइवेट हास्पेटल ने हमें बताया कि परसो रात को तीन बजे के करीब उनके अस्पताल की ऑक्सीजन लगबग खतम हो गई वो बोले जी हम तो बहुत बुरी तरह से डर गए बहुत बड़ा हादसा हो सकता था इधर उदर हाथ पर मारके किसी तरह से उन्होंने कहीं से ऑक्सीजन का इंपिजाम किया दवाईयों की कमी हो रही है रेमडेसिविर दवाई की खासकर काफी कमी हो रही है ये सारे तथ्थे मैंने आपको डराने के लिए नहीं बताए ये सारी परिस्थिती है और इन परिस्थितियों में हमें अब अगला कदम क्या उठाना है इस पे चर्चा करने के लिए मैंने आपको यह परिस्थिती बताई है तो दिली के अंदर करोना की परिस्थिती काफी गंभीर है अभी तक हमने दिली के अंदर हेल्थ सिस्टम को बड़े अच्छे तरीके से म आई फिर सितंबर में फिर तीसरी वेव आई जिसमें साड़े आठ हजार के करीब केस आए थे दुनिया के कई शहर ऐसे हैं बड़े बड़े देशों के विक्सित देशों के शहर जहां छे हजार केस आए तो उनका पूरा हेल्थ सिस्टम चर्मरा आ गया कॉलाप्स कर गया दि अब दिल्ली का हेल्थ सिस्टम अपनी सीमा तक पहुँच गया है हमारा हेल्थ सिस्टम अब बहुत ज़्यादा तनाव में है मैं यह नहीं कहूंगा कि हमारा हेल्थ सिस्टम अभी कॉलाप्स किया है लेकिन आज हमारा हेल्थ सिस्टम बहुत ज़्यादा तनाव में है किसी वी health system की अपनी सीमाई होती हैं अंगिनफ पे पेशेंट्स तो कोई भी system नहीं ले सकता ना किसी भी system की अपनी सीमाई हैं पिछले 5 साल में आपकी सरकार ने दिल्ली में बड़ बहुत बड़े स्तर पे सुस्द के क्षित्र में काम किया है, खूब नए हॉस्पिटल खोले हैं, महला क्लिनिक, पॉली क्लिनिक बनाए है, बहुत बड़े स्तर के उपर स्वास के खित्र में काम हुआ है, यही कारने कि आज 25,000 केस के उपर भी दिल्ली का सिस्टम चल रहा है, लेकिन अब इसके बाद अगर तु हो जाए, जैसे हमेंने बताया कि कल एक अस्पताल में ऑक्सिजन बिल्कुल खतम हो गई थी, और बहुत बड़ी तरासदी होते होते बची, मैंने वीडियो देखिये हैं, तस्वीरे देखिये हैं, आपने भी देखियोंगे सोशल मीडिया पे, दुनिया के कई शहर ऐसे हैं जहां कॉरिडोर में पेशेंस पड़े हुए हैं, सडकों के उपर लोग दम तोड़ रहे हैं, अभी तक हमने दिल्ली को उस किसम की तरासदी से बचाया है, वैसा नहीं होने लिया, आज सुबह 11 बजे मेरी और LG साब की मीटिंग होई, और इन सारे पहलों के उपर, सारी पर पेशेंट्स अब लेने में असमर्थ है, अगर हमने अभी लॉकडाउन नहीं लगाया, तो कहीं ऐसा नहों की बड़ी तरासदी हो जाए, हम किसी भी हालत में दिल्ली को उस परिस्थिती में नहीं ले जाना चाहते, जहां कॉरिडोर के अंदर पेशेंट्स पड़े हैं, आज रात को दस बजे से, अगले सोमवार को सुबह पांच बजे तक, छे दिन के लिए दिल्ली में लॉकडाउन लगाया जा रहा है, इस दौरान जाहिर है कि जो जो essential services हैं, वो जारी रहेंगी, खाने पीने की, medical विवस्थाओं की वो जारी रहेंगी, ये शादियों का हैं, लोगों के बड़े मुश्किल से रिष्टे बनते हैं, हम उनके रिष्टे तोड़ना नहीं चाहते, तो लोगों की शादियां संपन हों, लेकिन केवल पचास लोगों के gathering के साथ संपन हो, उसके लिए अलग से पास दिये जाएंगे, इसके बारे में अभी थोड़ी द कोई उपाएं नहीं बचा था, हमारे लिए ये निरने लेना असान नहीं था, क्योंकि मैं समझ सकता हूं कि लोगों के रोजगार खतम हो जाते हैं, लोगों की कमाई खतम हो जाती है, और खास कर सबसे गरीब तब के लिए तो ये बेहद मुश्किल होता है, जो दिहाडी कर जूर अपने गाउं जाने लगे थे, उनसे मैं खास तोर से हाथ जोड के अपील करना चाहता हूं, ये छोटा सा लॉकडाउन है, छे दिन का, दिली छोड के मत जाईएगा, आपके आने जाने में इतना समय खराब हो जाएगा, इतना पैसा खराब हो जाएगा, इतनी ये, यकीन मानिये हम पूरी मानदारी के साथ, सब मिलके लड़ेंगे, तो जल्दी इस मुच्सिबत से छुटकारा पाएंगे, मैं आपको यकीन दिलाता हूं, सरकार आपका पूरा ख्याल रखेगी, मैं हूना, मुझ पर भरोसा रखिये, मेरी दिली के सभी नागरिकों से लेकि ये, निरने हमने बहुत मुश्किल से लिया है, आप सब लोग जानते हैं कि मैं लॉकडाउन के सक्त खिलाफ रहा हूं, हमेशा से मैंने लॉकडाउन का विरूद किया है, मेरा ये मानना है कि लॉकडाउन से करोना खतम नहीं होता, लॉकडाउन से करोना की स्पीड कम हो जाती है मेरा हमेशा यह मानना है कि अगर किसी भी शहर या राज्य की स्वास्त विवस्था अपनी सीमा तक पहुंच जाए तो लॉकडाउन लगाना जरूरी हो जाता है ताकि पेशेंट्स का नंबर कम हो जाए ताकि हेल्थ सिस्टम को और दुरुस्त किया जा सके यह जो छे दिन का लॉकडाउन हम लगा रहे हैं यह जो छे दिन हम ले रहे हैं आपसे इन छे दिनों के अंदर हम बहुत बड़े स्थर के उपर और दिल्ली में बैड्स की विवस्था कर करेंगे इस लॉकडाउन के समय को हम इन सब चीजों के लिए इस्तिमाल करेंगे मेरी अप सब लोगों से गुजारिश है कि लॉकडाउन का पूरी तरह से पालन करें घर से बाहर इस दौरान ना निकलें पहले भी हमने कई कठिन निरने लिए और आपने मेरा पूरा साथ द करेंगे हम मिलके इसका मुकाबला करेंगे और जरूर जीतेंगे नमस्कार